हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको पढ़ाते हैं, आपको प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality educational videos of K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम की पूरी पढ़ाई, and that too free of cost, कोई चार्ज नहीं। और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स भी हमारी हिंदी मीडियम टीम से पढ़ सकते हैं on Magnet Brains Hindi medium YouTube channel, जहां क्लास 6 से लेकर क्लास 12 यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान और दिल्ली बोर्ड के बच्चों को केटर किया जा रहा है free of cost, high quality education प्राप्त कर सकते हैं हमारे हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी। और अगर नोट्स की बात कर लें तो आप वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हैं for best notes in PDF format. This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से आज के बढ़िया वाले सेशन में। आज हम application of derivatives जो हमारा चैप्टर चल रहा है उसमें मैक्सिमा और मिनिमा से रिलेटेड एग्जाम्पल सॉल्व कर रहे हैं ताकि हम एक्सरसाइज 6.3 को सॉल्व करने के लायक बन जाएं। तो अब हम पहुंच चुके हैं एग्जाम्पल 24 एंड 25 पे। बड़े-बड़े एग्जाम्पल्स हैं, बड़े-बड़े क्वेश्चंस हैं जिनके सॉल्यूशंस थोड़े से लेंदी हैं, समझाने में भी समय लगता है, इसीलिए दो-दो क्वेश्चन की सीरीज लेकर चल रहे हैं। आ गया ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस टाइप के क्वेश्चंस जो हमारे एओडी में होते हैं, एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव में होते हैं, इनको बोला जाता है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस। क्या बोला जाता है? वर्ड प्रॉब्लम्स या स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस। इनको करना आसान होता है, बस हमें कुछ स्टेप्स मालूम होनी चाहिए। अगर हमें उन स्टेप्स को फॉलो करना आता है तो बस बात खत्म हो गई, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। It is all about steps. आओ बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर या एग्जाम्पल नंबर 24। चलो तो भैया क्या कह रहा है एग्जाम्पल? एग्जाम्पल कह रहा है let AB and BQ be two vertical poles at point A and B। ठीक है भैया, दो पॉइंट्स हैं A and B, ध्यान से सुनिएगा जी सर, दो पॉइंट्स हैं A and B, तो हमने ये दो पॉइंट्स बना लिए, ठीक है। This is one point A and this is another point B, ठीक है, ठीक है, A and B, ठीक है। AP and BQ are poles, AP एक पोल है और BQ एक पोल है, पोल मतलब खंबा। AP 16 है, BQ 22 है, मतलब अगर A ये है और B ये है, ध्यान से सुनिएगा, अगर A ये है और B ये है तो दोनों पर पोल लगे हुए हैं। A B, AP जो पोल है वो 16 है, BQ 22 है, तो BQ ये वाला पोल बड़ा है। तो सर हम क्या करेंगे, हम यहां पर पोल बनाने की कोशिश करेंगे। सर जी ये हो गया हमारा A Q, AP और ये हो गया हमारा BQ, ठीक है। BQ थोड़ा सा बड़ा बनाना पड़ेगा क्योंकि BQ 22 सेंटी, 22 मीटर का लिखा हुआ है इन्होंने। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। आओ चलो देखते हैं, इसको बनाते हैं सर, इसको डार्क करते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा जी सर। ये हो गया AP, ठीक है सर, ये AP हो गया, ये हो गया BQ, हाँ सर ये BQ हो गया। बच्चा AP कितना दिया, 16 मीटर, यानी ये इसकी जो लंबाई है वो 16 मीटर है। दूसरे कलर से लिखूंगा, रुक जाओ, ठीक है। इसकी जो लंबाई है AP, ये जो पोल है ये 16 मीटर ऊंचा है, ठीक है सर। और ये जो लंबाई है इस पोल की ये 22 मीटर ऊंचा है, ठीक है, तो ये बड़ा पोल है।
And A B is 20, और ए बी के बीच में जो पूरी दूरी है ये सर ये 20 मीटर है। कितनी है दोस्त? 20 मीटर, 20 मीटर। कोई दिक्कत? नो दिक्कत सर, कोई दिक्कत नहीं है। सुनते हैं ना जी सर। अब इन्होंने ये कहा find the distance of a point R on A B. अब आपके पास एक पॉइंट आर है ए बी पर, ध्यान से सुनिएगा जी सर। अब मैं पर्पल कलर से जो बना रहा हूं ना, ये चीज फिक्स नहीं है। जो चीजें मैंने अभी लिख दी ना वो सब फिक्स्ड है कि भैया जो एपी पोल है वो 16 मीटर है, उसकी ऊंचाई तो फिक्स रहेगी। सर जो बी क्यू है उसकी ऊंचाई वो कितना ऊंचा है सर, 22 मीटर हाई है, उसकी तो फिक्स रहेगी। ए और बी के बीच में डिस्टेंस 20 मीटर है, ये तो फिक्स रहेगा। जो फिक्स है उसको मैंने बना दिया। अब जो मैं बनाऊंगा वो फिक्स नहीं है, वो वेरिएबल है, वेरी कर सकता है, डिफर कर सकता है। एक पॉइंट आर लिया ए बी पर, अब कहीं भी हो सकता है वो पॉइंट, हमें नहीं पता, इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि वो वेरी कर सकता है, वो चेंज हो सकता है, मुझे नहीं पता कहां है, इसलिए मैंने लेट कर लिया कि वो पॉइंट जो है आर वो यहां है। मैंने लेट कर लिया ये है पॉइंट आर, हो सकता है वो यहां हो, हो सकता है यहां हो, हो सकता है यहां हो, इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि अब जो मैं चीजें यहां बनाऊंगा वो वेरिएबल है, वो वेरी है, वो फिक्स नहीं है। ठीक है sir. From point A find the distance of the point R from point A, मतलब हमें ए आर ये पता करना है sir, this we have to calculate, है ना। और जो हमें कैलकुलेट करना है हम लेट कर लेंगे ये एक्स, ठीक है। तो हमें ए आर पता करना है। आर पॉइंट जो ए बी पर है उस पॉइंट का ए से डिस्टेंस निकालो, ठीक है भैया, ए से डिस्टेंस निकालो from the point such that P R P square, R P कहां है सर, आर पी ये है, तो आर पी को जोड़ो सर, आर पी को जोड़ दिया, ठीक है, आर पी ज्वाइन कर दिया। R P square plus R Q square, R Q sir, R Q को ज्वाइन करो, ठीक है, आर क्यू को ज्वाइन कर दिया सर। आर पी स्क्वायर और आर क्यू स्क्वायर मिनिमम हो, मिनिमम हो, मिनिमम हो, समझ रहे हो कुछ? नहीं समझे? बताता हूं, सुनो। क्वेश्चन अगर आपने प्रीवियस वाले वीडियोस देखे हैं, मेरे प्रीवियस वाला एक ही वीडियो अगर देखा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा यहां क्या चल रहा है। अब समझो बात को, ध्यान से सुनना जी सर। अगर ए बी ट्वेंटी दिया और इन्होंने कहा ए बी के ऊपर एक पॉइंट आर है, आपको ए से आर का डिस्टेंस निकालना है, जिसको हमने लेट करके एक्स मान लिया, तो अपन लिख देते हैं लेट, व्हाइट कलर से लिखते हैं, लेट ए आर जो हमें निकालना है, ठीक है, let A R is equal to X, ठीक है, एक्स मीटर आप कह सकते हो, ठीक है। और अगर ए आर एक्स है तो आर बी क्या होगा सर, आर से लेकर बी तक ये जो डिस्टेंस है ये क्या होगा सर, ये डिस्टेंस जो है ना आर बी, ये टोटल 20 में से एक्स को हटा दो तो ये क्या हो गया 20 माइनस एक्स। तो आर बी क्या हुआ, अगर ए आर हमारा एक्स है then R B is equal to 20 total है, 20 में से एक्स माइनस कर दो भाई, हाँ सर सही कह रहे हो आप, 20 माइनस एक्स मीटर। इतनी बात डन है? हाँ सर डन है। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अरे भाई लिख जा, ठीक है, ठीक है, ये मीटर हो गया, ठीक है डन।
अब सुनते हैं ना मेरी बात जी सर, इन्होंने जिस चीज पे काम करने को कहा है वो ये है, वो ये है sir, R P square plus R Q square, R Q square, ठीक है बेटा। इसको लेट कर लो एस के बराबर, एस पी जो लेना है तो मैं उसके बराबर ले लो एस, क्योंकि एस है नहीं है हमारे पास पूरे फिगर में, है ना। हाँ सर, तो एस के बराबर ले लो, क्योंकि कुछ ना कुछ तो लेट करना पड़ेगा, एस या पी कुछ तो मानना पड़ेगा, सही बात है, तो एस के बराबर मैंने लेट कर लिया, ठीक है बच्चों। आरपी और आरक्यू को हमें कुछ वेरिएबल्स में लाना पड़ेगा। देखो ऑब्वियस सी बात है, इतना तो तुम समझ गए होगे, प्रीवियस क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस एक्सप्लेन कर दिए थे मैंने, आप इतना तो देख के समझ गए होगे कि हमारा पहला स्टेप होगा इस, इस इक्वेशन को या इस लाइन को हमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, ये तो आपको सबको पता है, लेकिन डिफरेंशिएट आप बाद में करना, पहले इसको कुछ वेरिएबल्स में तो लाओ, 16x, 22, 20 कुछ लेकर तो आओ। तो अपन क्या करेंगे, हम सबसे पहले यहां पर एक काम ये करेंगे सर कि हमें पता है ये कितना होगा 90 डिग्री, हमें पता है ये कितना होगा 90 डिग्री। हम एक काम करेंगे सर जी, हम यहां पर पाइथा और यहां पर पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। सबसे पहला काम हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, ठीक है, डन सर। तो अपन ने क्या करा, अपन ने in triangle, in triangle P A R, P A R, ठीक है, अपन ने क्या लगा, पाइथागोरस लगाया। पाइथागोरस क्या होता, hypotenuse square is equal to this square plus this square, ठीक है। तो अपन ने लिखा हाइपोटेन्यूज है P R, P R square is equal to sir P A square plus A R square, done है, हाँ सर डन है। अब पी आर हाइपोटेन्यूज है, ठीक है sir, P R square is equal to P A क्या है सर, पी ए 16 है तो हमने 16 का स्क्वायर लिखा, प्लस ए आर क्या है, ए आर एक्स है तो हमने एक्स का स्क्वायर लिखा। ये जो भी वैल्यू आई पी आर के नीचे लिख दो, पी आर या आर पी जो भी है इसी के नीचे लिख दो सर, लिख दी, क्या आई भैया 16 का स्क्वायर, ठीक है, सॉल्व मत करना, नहीं तो 16 के स्क्वायर को 256 लिख दो, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, प्लस प्लस बेटा एक्स स्क्वायर, डन सर, बिल्कुल डन, प्लस। अब आर क्यू की बारी, तो सर जी अब अपन लिखेंगे in triangle, in triangle Q B R, ठीक है, क्यू बी आर, ठीक है, क्यू बी आर। अब इसमें पाइथागोरस लगाओ तो बेटा इसमें पाइथागोरस लगाएंगे, hypotenuse square is equal to this plus this, है ना, this square plus this square, तो आर क्यू हो गया हाइपोटेन्यूज, आर क्यू स्क्वायर, ठीक है sir, is equal to we have Q B square, Q B square plus R B square plus R B square, ठीक है। आर क्यू स्क्वायर तो अपन को निकालना है सर, ठीक है, is equal to Q B क्या है भैया, क्यू बी हमारा है 22, तो 22 का स्क्वायर प्लस बेटा फोर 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 एटी फोर मत लिख देना, 22 का स्क्वायर 484 होता है, लिख देना आपकी मर्जी है, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है। आर बी स्क्वायर है बेटा 20 माइनस एक्स का स्क्वायर, डन सर। ये उठा के बेटा आर क्यू के नीचे लिख दो आर क्यू की वैल्यू, ठीक है सर, तो 22 स्क्वायर, ठीक है सर, प्लस, ठीक है सर, 20 माइनस एक्स का स्क्वायर। ध्यान से सुनना बेटा जी सर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखवा रहा हूं, ठीक है, डन सर, 20 माइनस इसको पहले छोटा कर दें थोड़ा, यहां लिख देते हैं, ठीक है, डन। ब्रैकेट 20 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ये आ गई। अब आप सर इसको सॉल्व क्यों नहीं कर रहे हो, फायदा, कोई फायदा ही नहीं है इसको सॉल्व करने का। S is equal to, अब अपन शुरू करते हैं अपना सोल्यूशन। सर सबसे पहले देखो क्या हमारा ये पूरा का पूरा सिंगल वेरिएबल में है? हाँ सर देखो ये देखना ही है सर, x x, हाँ सर सिंगल वेरिएबल में, y नहीं है, x है, एक वेरिएबल है, ठीक है, कर दो बेटा। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, डिफरेंशिएट करेंगे इसको, ठीक है। तो हम लिखेंगे बेटा डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स, ठीक है, differentiating both sides with respect to x, x के रिस्पेक्ट में जो वेरिएबल है, क्या वेरिएबल है सर, x, तो x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा। तो भैया s के पीछे क्या आ जाएगा, d by d x, d by d x of x, ठीक है। तो अब इन सब में भी क्या आएगा भाई, सब में लग जाएगा d बाई डी एक्स, इसमें भी, इसमें, क्योंकि प्लस लगा ना तो अपन एक ही स्टेप में कर देते हैं। Sir d by d s, d by d x of 16 का स्क्वायर, 16 का square plus d by d x of x square, d by d x of x square plus d by d x of 22 का square, d by d x of 22 का square plus d by d x of 20 minus x का square, d by d x of 20 minus x का होल स्क्वायर। इतना क्लियर है? हाँ सर, ध्यान से सुनो बेटा, d by d x of 16 square, ये क्या होगा, ये तो कांस्टेंट है, 16 का स्क्वायर 256, ये तो कांस्टेंट नंबर है, तो ये तो जीरो हो जाएगा। D by d x of 22 का स्क्वायर, 22 का स्क्वायर 484 होता है, ये भी एक कांस्टेंट नंबर है, जीरो हो जाएगा। तो भाई ये तो जीरो और ये जीरो होगा, इसीलिए तो मैं सॉल्व नहीं कर रहा था। तो मेनली हमें इन दोनों का डिफरेंशिएशन करना है, इन दोनों का डेरिवेटिव निकाल के पता करना है, ठीक है। तो d by d x of x square sir जी ये हो जाएगा 2x, कर लेना, मैं बता नहीं रहा हूं कैसे होगा क्योंकि आपको पता है। D by d x of x square होगा 2x, ठीक है। ये क्या होगा sir d by d x, तो ये होगा बेटा 2 20 माइनस एक्स, ठीक है, और फिर इसका माइनस, माइनस का वन और माइनस का वन होगा, d by d x of 20 minus x. बताता हूं अभी, देखो इतने पार्ट का ये आया, ये कैसे आया अभी बताता हूं। D by d x of ये x मान लो इसको थोड़ी देर के लिए, ठीक है, x, d by d x of x की पावर n, n x की पावर n माइनस वन, ये होगा सर। n क्या है बेटा 2, x क्या है बेटा 20 माइनस एक्स, ठीक है, n minus one, two minus one, two minus one तो वन होता है, हटा दो, तो ये आ गया 2 bracket 20 minus x, 2 bracket 20 minus x. इसके बाद फिर अपन को ये भी, इसका भी डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, d by d x of, d by d x of 20 minus x, ये मत भूलना, Done, yes sir. ये जब अंदर जाएगा तो d by d x of twenty zero आ जाएगा, d by d x of minus x minus का वन आ जाएगा, तो बेसिकली माइनस का वन आएगा, है ना। तो two into twenty minus x into minus one, two into twenty minus x into minus one, ये पूरा माइनस वन आएगा। क्लियर है? हाँ सर। क्लियर है ना? हाँ सर। तो अपन ये लिखेंगे बेटा two x plus two bracket twenty minus x into minus का वन। अब minus one into two minus two, minus two, ध्यान से सुनना, ठीक है सर, टू एक्स और ये माइनस का टू हो गया, ब्रैकेट ट्वेंटी माइनस एक्स, तो टू एक्स, ठीक है sir, two into twenty minus का forty, minus two into minus x plus का टू एक्स, तो सर जी ये आ गया हमारा four x minus forty, four x minus forty. ये क्या आ गया, d s by d s upon d x, ठीक है, जिसको अपन कह सकते हैं हमारा एफ डैश एक्स है। ये क्या है, एफ डैश एक्स आ गया, इसको एफ डैश एक्स बुलाया जा सकता है। बेटा इसको मुझे इरेज करना पड़ेगा, तो आप एक बार इसको देख लो, क्योंकि मैं एफ डैश एक्स लिखूंगा बस, ठीक है, डन सर। तो ये एक बार देख लूं मैं, तो ये तो जीरो हो गया, ये तो जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, इसको छोड़ो, इन दोनों को सॉल्व करना है। इसका आएगा बेटा टू एक्स, है ना, टू एक्स की power two minus one will be two x only. Clear है? हाँ सर। और इसका सॉल्व किया भी अपन ने तो टू ट्वेंटी माइनस एक्स, फिर माइनस का वन, तो minus two minus forty plus two x, तो four x minus forty, four x minus forty, perfect. अब बेटा मैं इसको इरेज करना चाहता हूं, ठीक है, I just want to erase, ठीक है sir. Four x minus forty है, ठीक है, मैंने इसको इरेज कर दिया, फोर एक्स माइनस फोर्टी है, फोर एक्स माइनस फोर्टी, ठीक है, फोर एक्स माइनस फोर्टी, ठीक है। तो ये कितना आया सर, ये आया फोर एक्स माइनस फोर्टी, ठीक है, डन सर। अपन इसको क्या कह सकते हैं, अपन इसको कह सकते हैं सर ये हमारा एफ डैश एक्स आया, फोर एक्स माइनस फोर्टी, डन है? हाँ सर डन है। इसको थोड़ा छोटा करेंगे, ठीक है सर, और इसको यहां अकोमोडेट कर देंगे कि भैया तुम यहां वेट करो, ठीक है, डन। अब बेटा इतना करने के बाद स्टेप नंबर टू क्या होता है, स्टेप नंबर टू होता है सर, स्टेप नंबर टू होता है कि हमारा जो एफ डैश एक्स आया है ना, या D S upon D x जो भी है, इसको बेटा इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने हैं। तो स्टेप नंबर टू लिख दिया सर हमने कि एफ डैश एक्स जो आया, जो यही है D S upon D x, यही है D S upon D x, ठीक है सर जी, इसको इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट निकालो। चलो तो ये है बेटा फोर एक्स माइनस फोर है ना, फोर एक्स माइनस फोर्टी, इसकी जगह ये लिखा इक्वल टू जीरो। अब बेटा अच्छे से सॉल्व करेंगे तो यहां से हमें क्या मिलेगा, यहां से हमें मिलेगा x is equal to बच्चा टेन। एक्स क्या मिलेगा, x is equal to sir जी हमें टेन मिल जाएगा। बात समझ में आ गई? हाँ सर। अब यही हमारा क्या है बच्चों, यही हमारा क्रिटिकल पॉइंट है। यहां मैंने एरो लगा के लिख दिया दिस इज क्रिटिकल पॉइंट.
क्या सर? क्रिटिकल पॉइंट, ठीक है। Step number next, step number three, step number three है बेटा एफ डबल डैश एक्स निकालो। क्या है सर स्टेप नंबर थ्री? यहां लिख देता हूं मैं। स्टेप नंबर थ्री है find f double dash x, f double dash x is equal to question mark, यानी आपको सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव के हिसाब से चलना है, तो एफ डबल डैश एक्स निकालना है एफ डैश एक्स की मदद से। तो सर हमारा एफ डैश एक्स क्या है? हमारा एफ डैश एक्स जो है ना वो D S upon D x ही है, यही है, है ना। F double dash, f dash x बोल दो या D S upon D x बोल दो, बात बराबर है। ये हमारा क्या है sir? Four x minus forty है, ठीक है। अगर हमें एफ डबल डैश एक्स निकालना है तो हमें इसका डिफरेंशिएशन करने का पड़ेगा, differentiating with respect to x के रिस्पेक्ट में, क्योंकि यहां पर जो वेरिएबल है अपना क्या है बेटा, वेरिएबल एक्स है, ठीक है। तो एफ डबल डैश एक्स के पीछे डी बाई डी एक्स लग जाएगा, एफ डैश एक्स के पीछे डी बाई डी एक्स लग जाएगा, इसके पीछे भी डी बाई डी एक्स लग जाएगा, d by d x of d x upon d x, ठीक है। और बच्चा इसके पीछे भी, इसके पीछे माइनस लगा तो इन दोनों पे लग जाएगा, d by d x of four x, ठीक है sir, minus d by d x of forty, d by d x of forty, d by d x, d by d x of forty, ठीक है, डन सर। अब ये क्या होगा ना, ये फोर पीछे चला जाएगा अपना, है ना, और d x upon d x cut जाएगा, तो बेटा ये क्या आया, ये फोर आएगा, और ये तो अपना जीरो हो जाएगा। D by d x of forty, forty एक कांस्टेंट नंबर है जीरो, तो बेटा ये फोर आएगा। हमारा क्या आ गया sir, f double dash x कह सकते हो आप, हमारा क्या आ गया फोर, है ना। चाहो तो ये बोल दो या फिर आप कह सकते हो d two s upon d x square, ये भी आप कह सकते हो, दिस इज फोर, है ना। चाहे ये कहो या फिर ये कहो, भैया दोनों ही सेम चीज है, दोनों फोर है, दोनों को हम फोर ही बोलेंगे, दोनों एक ही चीज है, फोर आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, बस लास्ट स्टेप है, आंसर आने वाला है बेटा, लास्ट स्टेप रहेगा हमारा, ध्यान से सुनिएगा, step number four and the last step is, sir ji जो हमारा क्रिटिकल पॉइंट आया ना, क्रिटिकल पॉइंट क्या था बेटा, x is equal to ten, ठीक है, x is equal to ten, ठीक है। आप इस क्रिटिकल पॉइंट को एफ डबल डैश एक्स में डाल के देखो सिंबल क्या आ रहा है। तो sir f double dash x जो है हमारा क्या है सर जी, फोर, ये फोर है। अगर मैं x की जगह टेन लिख देता हूं, एफ डबल डैश एक्स की जगह टेन लिख देता हूं, तो यहां भी x की जगह टेन लिखना पड़ेगा, पर यहां तो x है नहीं, यहां तो फोर आएगा। ये पॉजिटिव आया सर, हमने क्रिटिकल पॉइंट को एफ डबल डैश एक्स में डाल के देखा तो पॉजिटिव आया, और अगर पॉजिटिव आ जाए तो क्या होता है, पॉइंट ऑफ मिनिमा, यानी ये जो पॉइंट है ना x is equal to ten, ये हमारा पॉइंट ऑफ मिनिमा साबित हो गया। हम क्या लिखेंगे, therefore x is equal to ten is point of minima, point of minima क्या है बच्चा, पॉइंट ऑफ मिनिमा है सर ये।
और पॉइंट ऑफ मिनिमा ही हमें चाहिए था क्योंकि बात हो रही थी मिनिमम वैल्यू की। क्या बात हो रही थी? मिनिमम वैल्यू की। हमें ये क्या रखना था सर? हमें ये रखना था, ध्यान से सुनो, ये हमें मिनिमम रखना था। और अगर हमें ये मिनिमम रखना है तो हमें x की जो वैल्यू यहां रखी जा रही है उनको मिनिमम रखना पड़ेगा। तो x की मिनिमम वैल्यू 10 आ गई बेटा, हमें यहां पर ये मिनिमम रखना था, ये सॉल्व नहीं करना है, डोंट वरी। हमें सिर्फ और सिर्फ निकालना था find the distance of a point R from A, हमें are from ए निकालना था। तो हमारा आंसर क्या आया? हमारा आंसर आ गया, ऊपर लिख देता हूं बेटा, हमारा आंसर आ गया are from ए। ध्यान से सुनो, उन्होंने कहा था find the distance of R from A, यानी ए आर का डिस्टेंस निकालना था, जो x था मिनिमम कंडीशन बना के निकालना था। x बेटा हमारा 10 आया, आंसर आ गया 10 मीटर्स। लो भैया ये आंसर है, ठीक है। ए आर अपना x था, x की मिनिमम वैल्यू हमारे पास 10 आ गई, वही हमारा आंसर है। इसका मतलब ये जो r है ना, 10 यहां 20 माइनस एक्स यानी 20 माइनस 10, 10 यहां, मतलब 10 और 10, इसका मतलब ये जो पॉइंट है ना इस कंडीशन में मिड पॉइंट है। क्या है? मिड पॉइंट, क्योंकि यहां भी 10 यहां भी 10, तो ये हमारा मिड पॉइंट साबित हो गया। क्या साबित हुआ बेटा? मिड पॉइंट, ठीक है, समझ में आ गई बात? यस सर। तो हमारा आंसर क्या आया बेटा? 10। जल्दी से अब अपन आगे बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 या एग्जाम्पल नंबर 25 पे अपन जंप करना चाहते हैं सर, तो इसको इरेज कर दूं? हाँ सर कर दो। लो भैया इसको इरेज कर दिया। आगे चलते हैं, एग्जाम्पल नंबर 25 करेंगे बेटा, जल्दी से पढ़ो। मूविंग ऑन टू 25 नाउ। देखो बेटा एग्जाम्पल नंबर 25 क्या कह रहा है। If length of three sides of a trapezium other than base are equal to 10 centimeter, बात नंबर एक, हमें यहां ट्रेपेजियम का काम है, ट्रेपेजियम बनाना आना चाहिए, उसका एरिया, उसका पैरामीटर सब पता होना चाहिए। तो सर यहां अपन एक ट्रेपेजियम बनाते हैं, छोटा सा क्यूट सा, ज्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, छोटा ही बनाओ यार जीशान, छोटा ही बना रहे हैं। लीजिए सर, ये हमने एक ट्रेपेजियम बनाया। ट्रेपेजियम की क्या चीज खासियत होती है सर जी? ट्रेपेजियम में two sides, only two sides, one pair of opposite sides are parallel, ठीक है, one pair of opposite sides are parallel, बस यही खासियत होती है सर जी। ये हमारा ट्रेपेजियम हो गया, ठीक है। अब इन्होंने ये कहा, चलो पहले तो नाम लिख देते हैं इस ट्रेपेजियम का। तो सर ट्रेपेजियम का नेम ए बी सी डी लिख दो, सबसे बेस्ट, ए बी सी और बेटा जी ये डी है। डन है? हाँ सर बिल्कुल डन है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, देखते जाना जी सर। इन्होंने कहा the length of three sides, वैसे चार साइड्स हैं ट्रेपेजियम में, पर तीन साइड की लेंथ हमें बताई गई है, अदर देन बेस, बेस को छोड़ के बाकी तीनों साइड्स की जो लेंथ है वो 10 सेंटीमीटर है। मतलब बेस ये होती है, इसको छोड़ दो, बाकी तीनों साइड्स हमारी 10 10 10 सेंटीमीटर दी गई है। मतलब ये भी बेटा 10 सेंटीमीटर है, ये भी बच्चा 10 सेंटीमीटर है और ये भी बच्चा 10 सेंटीमीटर है। बात क्लियर है? हाँ सर।
ओके, बेस नहीं दिया गया हमें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Then find the area of the trapezium when it is maximum. हमें एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम निकालना है maximum. Find the area of the trapezium when it is maximum. What it is maximum? भैया हमें फाइंड करना है, find the area of the trapezium when area is maximum. Area maximum, सुनना, हमें जो निकालना है ना, हमें निकालना है area of trapezium, area of trapezium, ठीक है जी सर, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम निकालना है। ट्रैप लिख देता हूं मैं, ट्रैप मत, ट्रैप नहीं है, ये ट्रेपेजियम है। और ये क्या होता है सर? ये होता है half into sum of parallel sides, यानी कि पूरा लिखूंगा मैं, half into sum of parallel sides, ठीक है, half into sum of parallel sides, इसको थोड़ा पीछे करते हैं, ठीक है, half into sum of parallel sides into perpendicular height या परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी आप कह सकते हो। मतलब अभी बताता हूं, सुनो अभी बताता हूं। यहां एक काम करना पड़ेगा अपन को, इस फिगर में थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे। क्या अभी बताता हूं। एक काम करो, यहां अपन इसको एक आइसोसेलेस ट्रेपेजियम मान सकते हैं, क्योंकि देखो ध्यान से सुनना, मेरी बात ध्यान से सुनना, जब पैरेलल साइड्स को छोड़ के बाकी दोनों साइड्स इक्वल होती हैं, क्या होती हैं सर? इक्वल होती हैं, तो उसको ट्रेपेजियम को एक स्पेशल नेम मिल जाता है, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम, ठीक है, डन सर। और आइसोसेलेस ट्रेपेजियम एक तरह से सिमेट्रिक होता है, सिमेट्रिक मतलब जैसा इस तरफ है वैसा ही उस तरफ है। तो यहां एक काम कर सकते हैं यार, अपन यहां पर डॉट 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 बना के बिल्कुल परपेंडिकुलर लाइन बना सकते हैं, यहां भी अपन परपेंडिकुलर लाइन बना सकते हैं कि सर जी ये पॉइंट अपन ने बोल दिया है ई और ये पॉइंट हमने बोल दिया है ये है एफ, ठीक है। ऑब्वियसली सर ये भी 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री, क्योंकि अपन ने परपेंडिकुलर बनाया है, ठीक है। सुनना, अगर ये 10 है तो बेटा ये भी 10 होगा, समझ रहे हो? ई से एफ तक ये भी अपना क्या होगा बच्चा, ये भी अपना 10 ही होगा, समझ रहे हो ना? हाँ सर, तो यहां अपन ने लिखा यहां से लेकर यहां तक सर ये क्या है, दिस इज ऑल्सो 10 सेंटीमीटर। अब बचा ए ई और एफ बी, अब ये दोनों बराबर बराबर होंगे, इक्वल इक्वल होंगे। बात समझ लो बेटा, ये बहुत बेसिक सी बात है, कोई नई चीज नहीं है, क्लास एट्थ में बच्चों को समझा दिया जाता है। तो ए ई को अगर मैं यहां एक्स लेट करता हूं तो बच्चा फिर मुझे एफ बी को भी यहां एक्स लेट करना पड़ेगा, समझ गए? यस सर। ये बात अगर आपको समझ में आई तो हमारा फिगर अब कंप्लीट हो चुका है, हमारा ये पूरा का पूरा फिगर अब 100% कंप्लीट है। अब इनमें, इसमें हमें कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है, अब हमें सिर्फ और सिर्फ हमारे कैलकुलेशन पे, हमारे कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। तो बच्चा एरिया क्या निकला यहां से? सर जी एरिया निकला, area of trapezium is half Sum of parallel sides, भैया पैरेलल साइड है सी डी और ए बी, तो हम लिखेंगे बेटा यहाँ A B plus C D, ठीक है, ए बी और सी डी पैरेलल है, ठीक है सर, डन है, हाँ सर डन है। इनटू हाइट, सर जी हाइट तो हमें नहीं पता, तो हाइट को हमने अभी फिलहाल एच लिख लिया। हाइट यही तो है डीई, यही तो है हाइट, ये एच है, है ना, ये हाइट और ये सेम है सर, तो ये भी एच है। कोई भी एक पता चल जाए एच तो मजा आ जाएगा, सही बात है सर। एच निकालेंगे अभी, एच के लिए काम होगा, फिलहाल यहां काम कर लेते हैं हाफ, ठीक है। ए बी कितना है बेटा, ए बी देखो, ए बी है हमारे पास, ध्यान से सुनना, ए बी है बेटा this plus this plus this, A B पूरा है, यानी x plus x plus ten, यानी टू एक्स प्लस टेन है ना, ओरली हो जाएगा। तो ए बी है बेटा अपने पास टू एक्स प्लस टेन, और सी डी क्या है बेटा अपने पास, सी डी, सी डी ऊपर देखो, सी डी तो अपन को क्लियरली टेन दिख रहा है, इंटू एच, ठीक है सर। ये हो गया बेटा अपने पास वन बाई टू यानी half bracket two x plus twenty into h, done, yes sir. Two common ले लेंगे तो बेटा हाफ इंटू टू कॉमन आ गया, ब्रैकेट में एक्स प्लस टेन आया इंटू एच यानी कि हाइट, ठीक है सर। काटा पीटी कर दो, टू से टू गया, वन से मल्टीप्लाई, ये आया बेटा, क्या आया हमारे पास, आया h into x plus ten. अब सुनना, अभी आया नहीं, अभी खत्म नहीं हुआ। हमें हमारे एरिया को मैक्सिमम लेना है, ध्यान से सुनना, ये एरिया क्या होना चाहिए, मैक्स, यानी जो मैक्स मानना है, जो मैक्सिमम चाहिए या जो मिनिमम चाहिए, उस चीज की जो इक्वेशन आ रही है, जो स्टेटमेंट आ रही है, जो एक्सप्रेशन आ रही है, वो सिंगल वेरिएबल में होनी चाहिए। यहां x और h दो वेरिएबल्स हैं, हमें हटाना पड़ेगा किसी एक को, हमें या तो पूरे को x में कन्वर्ट करना है या h में, आपकी मर्जी। हम इसको x में कर सकते हैं, देखो कैसे, अभी बताता हूं आपको, ध्यान से सुनना जी सर। बच्चों यहां पर DEA देखो, in triangle DEA, in triangle DEA। अब अगर आपने DEA triangle देखा तो आपको एक चीज समझ में आ जाएगी कि यार ये ट्रायंगल तो राइट एंगल ट्रायंगल है, पाइथागोरस तो लग जाएगा। इसको देखो बस, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहेगा भैया, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर यानी एडी स्क्वायर, ये hypotenuse square is equal to perpendicular plus base square, तो DE square plus AE square, समझे? हाँ सर। एडी बेटा टेन है तो टेन का स्क्वायर मार दिया, इज इक्वल टू डीई बेटा हाइट है तो एच का स्क्वायर कर दिया, एई बेटा एक्स है तो एक्स का स्क्वायर कर दिया। यहां एच स्क्वायर, ध्यान से सुनना बेटा जी सर, एच स्क्वायर निकालेंगे तो ये आएगा ten square minus x square is equal to h square. H square नहीं चाहिए सर, एच चाहिए, एच स्क्वायर नहीं चाहिए सर, एच चाहिए। तो यहां से एच क्या निकलेगा, यहां से एच निकलेगा बेटा under root Under root ten square minus x square, ten square minus x square. Hundred भी लिख सकते हो आप अगर आपकी इच्छा है, लेकिन कोई फायदा नहीं है। यहाँ इक्वेशन नंबर वन मार्क कर लो, ये हमारी इक्वेशन वन आ गई। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। चलो सर अब h, h की वैल्यू हमें मिल गई और h की वैल्यू हमें x के टर्म्स में मिल गई, यहां रखो सर, ठीक है, यहां रखते हैं, ठीक है। तो एरिया क्या आ रहा है सर? एरिया आ रहा है, यहां पर अपन लिखते हैं area is equal to, area of trapezium is equal to h की जगह सर वो लिखेंगे जो हमें दिया हो, मतलब अपन ने निकाला है जो वो लिखेंगे, ठीक है। तो h की जगह we have, we will write under root ten square minus x square, ठीक है, इंटू एक्स प्लस टेन, ठीक है, एक्स प्लस टेन। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, इंटू एक्स प्लस टेन। अब हमारे पास जो एरिया आया पूरा एक ही वेरिएबल में आया, एक्स और एक्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने स्टेप्स पे चलेंगे और पहला स्टेप होता है कि आपका जो एरिया है, जो भी चीज है, जिस चीज को मैक्सिमम या मिनिमम रखना है, वो चीज, वो स्टेटमेंट को आपको डेरिवेटिव निकालना है, डिफरेंशिएट करना है। लेकिन यार यहां रूट है और मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में भी तुमको बताया है कि अगर आप डेरिवेशन कर, डिफरेंशिएशन कर रहे हो, डेरिवेटिव निकाल रहे हो, मैं इसको हटा दूं बेटा, क्या मैं इसको इरेज कर दूं? हाँ सर इरेज कर दूं बेटा, ये हटाता हूं, ठीक है, स्पेस क्योंकि मुझे चाहिए, काफी स्पेस चाहिए पड़ेगा, ठीक है। अरे यार एक second, just a second sir, ये गया, ये एरिया आ गया हमारा, ठीक है, this is area of trapezium, ठीक है। और ये हमें मैक्सिमम रखना है, ध्यान से सुनना जी सर, ये हमें मैक्सिमम रखना है, ठीक है। बेटा एक क्वेश्चन मैंने आपको समझाया है अभी पीछे, एक एग्जाम्पल हमने समझाया है आपको, उसमें मैंने ये बताया था कि अगर आपको जैसे ये मान के चलो ये हमारा फर्स्ट स्टेप, अब हमें फर्स्ट स्टेप लेना है, हमें फर्स्ट स्टेप क्या लेना है कि एरिया को हमने क्या माना सर, ध्यान से सुनना, हमने एरिया को आ, मान के चलो हमने लेट कर लिया z से कि सर ये z है, ध्यान से सुनना ये z है, ठीक है, ध्यान से सुनना, एरिया को या z नहीं, अपन ने एरिया को a मान लिया कि सर ये a है, a is equal to under root, ठीक है, tan square minus x square into x plus ten, ये हमने मान लिया, ठीक है सर। अब पहला स्टेप ये कहता है कि इसको डिफरेंशिएट करो, आपका एफ डैश एक्स आ जाएगा। भाई ये क्या है आपका, व्हाट इज दिस, ये आपका एफ एक्स है। क्या है बेटा, एफ एक्स है, क्योंकि आपका फंक्शन एक्स के टर्म्स में, ये पूरा एफ एक्स है। इसका डिफरेंशिएशन करोगे एफ डैश एक्स आ जाएगा। जो एफ डैश एक्स आए, नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, उसको इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट्स निकालना। फिर उसके बाद क्या करोगे, एफ डबल डैश एक्स निकालोगे। फिर उसके बाद क्या करोगे, क्रिटिकल पॉइंट को एफ डबल डैश एक्स में डाल के देखोगे। फिर उसके बाद क्या करोगे, अगर पॉजिटिव आया तो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा हो जाए, मिनिमा हो जाएगा, नेगेटिव आया तो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा हो जाएगा। यही काम करना है हाँ सर। लेकिन अगर मैंने एफ एक्स इसको लेकर एफ डैश एक्स निकाला, ये रूट में है, ये नाटक करेगा, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं, ये रूट में है, ये नाटक करेगा, ये प्रॉब्लम देगा आपको, ये आपको डिफरेंशिएशन नहीं करने देगा अच्छे से, ये आपसे गलतियां करवा देगा।
तो मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था कि अगर एरिया ए मैक्सिमम है तो एरिया का स्क्वायर भी मैक्सिमम ही रहेगा, टेंशन नहीं लेना है। तो हम स्क्वायर तोड़ेंगे, हम रूट तोड़ेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड करके, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। और क्यों स्क्वायरिंग करी सर, अभी आपको पता ही है, ताकि रूट टूट जाए, रूट से भाग रहे हैं अपन, ठीक है। तो स्क्वायरिंग बोथ साइड करा तो ए का स्क्वायर हो जाएगा A square is equal to under root का स्क्वायर, बेटा अंडर रूट से ये टूट जाएगा तो ये बचेगा ten square minus x square, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, ये बचेगा एक्स प्लस टेन, ठीक है, डन सर। थोड़ा इसको सॉल्व करते हैं बेटा, ये हो जाएगा A square minus B square यानी A plus B bracket close, A minus B bracket close, और ये टेन प्लस एक्स या एक्स प्लस टेन जो भी है आप लिख दो, ठीक है बच्चा। टेन प्लस एक्स और एक्स प्लस टेन सेम चीज है, दोनों का मल्टीप्लाई करोगे स्क्वायर हो जाएगा, तो A square will be, A square will be, ठीक है, ten plus x, x plus ten यानी एक्स प्लस टेन का होल स्क्वायर, ठीक है, डन, और ten plus x, sorry ten minus x, done. ये आया ए स्क्वायर। नेक्स्ट स्टेप ये है सर कि अगर हमारा ए मैक्सिमम है तो हमारा ए स्क्वायर भी मैक्सिमम रहेगा, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं आएंगे। नहीं तो आप सोचो कि सर ए था, ये तो एरिया था, अब आप तो एरिया का स्क्वायर कर दिया आपने, ये एरिया थोड़ी ना रहा, ये तो ए स्क्वायर हो गया, टेंशन नहीं लो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो अब अपन को लेट करना पड़ेगा कि ए स्क्वायर को हमने z के बराबर मान लेना, ये स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, भूल जाते बच्चे, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा अपना x प्लस टेन का स्क्वायर, ठीक है sir, into ten minus x, done, yes sir. अब आती है नेक्स्ट स्टेप, है ना। अभी अपन ने सिर्फ ए स्क्वायर, अभी अपन ने पहला स्टेप करा ही नहीं है, वही सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव वाला जो पहला स्टेप था वो अपन ने करा ही नहीं है बेटा, ठीक है। बेटा इसको जल्दी से छोटू छोटू बनाओ, ठीक है सर, छोटू कर दो, और इस छोटू को यहां पर अकोमोडेट करो, फिक्स करो, ठीक है। इसको फिक्स करने के लिए इसको थोड़ा ऊपर ले जाना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं अपन, ठीक है, डन। अब इसको अपन फिक्स कर देंगे यहां, डन, यस सर। चलो भैया डन, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब हमारे पास जो z आया, हम a स्क्वायर भूल जाएंगे, z को याद रखेंगे। Z क्या आया सर? Z आया हमारे पास x प्लस टेन, ठीक है, ब्रैकेट x माइनस नहीं x प्लस टेन का होल स्क्वायर, ठीक है, देन टेन माइनस एक्स, ठीक है। अब हम अपने स्टेप्स पे बढ़ जाएंगे, और ध्यान रखना बेटा ये हमारा किसमें x में है, तो इसको हम f ऑफ x यानी फंक्शन x भी बोल सकते हैं, f ऑफ x भी बोल सकते हैं, याद रखना इसको, ठीक है, डन। तो भैया अब हमारा स्टेप नंबर वन क्या रहेगा बेटा? स्टेप नंबर वन रहेगा f डैश एक्स निकालो, एफ डैश एक्स निकालो। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें इसका डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा। तो हम लिखते हैं differentiating with, differentiating both side with respect to x. इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि इसमें भी डी बाई डी एक्स लग जाएगा sir. D by D x किसका बेटा, एफ एक्स का। ये एक्स के टर्म्स में है ना पूरा, देखो एक्स के टर्म्स में, इसलिए एफ एक्स लिखा, ठीक है सर। बेटा इसमें भी डी बाई डी एक्स लग जाएगा, d by d x of z, और इसमें तो लगेगा ही लगेगा d by d x of bracket, बड़ा ब्रैकेट, ठीक है सर, एक्स प्लस टेन का square into ten minus x, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, डन है। हाँ सर, अब सुनो मेरी बात, इतनी चीज को मैं अलग सॉल्व करके दिखाता हूं नेक्स्ट पेज पे, ठीक है, डन सर। तो यहां पर अपन d बाई डी एक्स जो है ना पूरे एक्सप्रेशन का वो अलग से सॉल्व करते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा। डी, अरे भाई पतलू नहीं, पतलू नहीं, पतलू नहीं, d बाई डी एक्स, ठीक है सर, काहे का हमें सॉल्व करना है d by d x of ten plus x plus ten का whole square ten minus x, x plus ten का होल स्क्वायर फिर है इंटू टेन माइनस एक्स, ठीक है बेटा। ये पूरा जो एक फंक्शन है ना, ये बेसिकली एक इंटू एक, यानी दो फंक्शंस के मल्टीप्लाई के बाद ये पूरा एक फंक्शन बना है, यानी यहां पर दो फंक्शंस प्रोडक्ट में है जिनका डिफरेंशिएशन कराना है, यानी प्रोडक्ट रूल लगेगा। प्रोडक्ट रूल क्या होता है, प्रोडक्ट रूल होता है ये बाद में इसका पहले डिफरेंशिएशन, यानी x प्लस टेन का होल स्क्वायर ये एज इट इज, हमें d बाई डी एक्स करना पड़ेगा बेटा, किसका पहले d बाई डी एक्स इसका टेन माइनस एक्स का, ठीक है, डन सर। मतलब इन दोनों के बीच में d बाई डी एक्स आ गया, फिर हम लगाएंगे सिंबल बेटा प्लस का, ठीक है, फिर ये इधर आ जाएगा और ये इधर आ जाएगा, मतलब सर टेन माइनस एक्स पहले लिखा जाएगा, इस बार d बाई डी एक्स लिखा जाएगा, ठीक है, और फिर लिखा जाएगा अपना x प्लस टेन का whole square. Done sir, yes sir. चलो सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये होता है product rule, this d by d x this plus this d by d x this, ठीक है, डन सर। चलो तो d बाई डी एक्स बेटा अंदर जाएगा इसके सबसे पहले तो, है ना, तो d by d x of ten minus d by d x of x, इधर ही सॉल्व कर देते हैं बच्चा, ये कट के माइनस का वन देगा, ये तो जीरो हो जाएगा, तो ये आया बेटा जीरो माइनस का वन, तो बेसिकली देखा जाए तो माइनस का वन आया। ये पार्ट सॉल्व करके माइनस का वन आया, माइनस वन का इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का x प्लस टेन का होल स्क्वायर। तो बेटा ये पूरा पार्ट कंप्लीट हो गया, x प्लस टेन का होल स्क्वायर वहीं, ये पूरा सॉल्व करके मैंने दिखाया बेटा माइनस वन आया, इसका जब माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस इधर आ जाएगा, दैट्स इट. प्लस लगाते हैं सर जी, प्लस लगाया, ठीक है। अब इतना पार्ट सॉल्व करेंगे, ठीक है, डन।
तो बेटा इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है। Now it is time to solve this part, ठीक है। Tan minus x as it is लिखेंगे बेटा, जी sir tan minus x as it is लिखेंगे। D by d x of, इसको x मानो, है ना, होल पावर सॉल्व करेंगे पहले अपन। D by d x of x की पावर n, n x की power n minus one, n x की power n minus one, two minus one मतलब टू सर, ये तो टू ही रहेगा, ठीक है। तो d by D x अभी पावर का हुआ, अब आपको d by D x इसका करना पड़ेगा। D by D x बेटा किसका, x प्लस टेन का। डन है, हाँ सर। अब d by D x अंदर कूदेगा तो d by D x क्या होगा, पहले तो x के साथ लगेगा, d by d x of x plus d by d x of ten, d by d x of ten, ठीक है सर। ये कट जाएगा, वन बचेगा, plus d by d x of a constant number ten is zero, बेटा वन आएगा, ये ये पूरा पार्ट वन आएगा, one into this into this, तो देख लो सर मल्टीप्लाई कर लेते हैं क्या आएगा। तो सर ये आया टू, टू, ये आया टेन माइनस एक्स, ये आया ten plus x, x plus ten को टेन प्लस एक्स, और ये आया वन, तो वन का भी चलो भैया मल्टीप्लाई लिख देते हैं। अच्छे से देखेंगे तो ये आएगा बेटा two bracket a minus b a plus b, यानी a square minus b square, ये आएगा बेटा, ठीक है। तो हमने इसने पूरे पार्ट को सॉल्व करके डिफरेंशिएशन कर लिया, तो टू ब्रैकेट क्या आया बेटा, ten square minus x square. Done, yes sir. इसको और अच्छे से करते हैं, ठीक है। एक काम करते हैं यही लिख लेते हैं क्योंकि भैया कॉमन आ जाएगा, ठीक है। डन सर, तो इसको हटाते हैं, यही लिख लेते हैं, टू टेन माइनस एक्स, ठीक है, ब्रैकेट में टेन प्लस एक्स, और इंटू वन लिखने का कोई फायदा नहीं है, इंटू वन तो वही रहेगा, ठीक है। अब देखना सर, ये पूरा का पूरा हमारा आ गया ये, ठीक है, समझ में आ रही है बात? यस सर, ये जो पूरा सॉल्व किया आ गया। तो सर ये d by d x of f of x क्या होगा सर, ये एफ डैश एक्स आपको दे देगा, जो d z by d x कहलाएगा, ठीक है। डन सर, ये पूरा मैंने सॉल्व करके ला रहा हूं मैं। देखो ये आंसर आया, ये पूरा सॉल्व करा इसको, ये आंसर आया। इसको थोड़ा सा अपन कट शॉर्ट करते हैं, ध्यान से सुनो। ये एक चीज है, ये दूसरी चीज है। Tan plus x, tan plus x भैया कॉमन आ सकता है, तो टेन प्लस एक्स कॉमन ले लो, टेन प्लस एक्स कॉमन ले लिया, ठीक है। ब्रैकेट में क्या बचा, ये स्क्वायर था, तो माइनस का टेन प्लस एक्स एक बार बचेगा इसमें। डन है? हाँ सर डन है। यहां से टेन प्लस एक्स बाहर चला गया तो यहां से बचेगा ब्रैकेट में टू टेन माइनस एक्स बचेगा सर। डन है? हाँ सर डन है। चलो और सॉल्व कर लेते हैं बच्चा।
ठीक है, इसको साइड में कर देते हैं। ये रफ वर्क नहीं है, आपको स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूं इसलिए टाइम लग रहा है बेटा। तो भैया जी tan plus x as it is लिखा, ठीक है। अब ब्रैकेट में इसको सॉल्व कर लेते हैं बेटा, माइनस का टेन माइनस का x प्लस का ट्वेंटी माइनस का टू एक्स, ठीक है, डन सर। चलो भैया, तो ये हो जाएगा twenty minus ten is ten, ठीक है, प्लस और माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज, और ये हो गया टेन प्लस एक्स। ये आया बेटा हमारा एफ डैश एक्स की वैल्यू, ठीक है, एफ डैश एक्स की ये वैल्यू आई, जिसको आप d z by d x भी पुकार सकते हैं। बेटा एक करेक्शन करना है, जल्दी से देखेंगे अपन क्या करेक्शन करना है बेटा। यहां आओ, देखो अपन ने जैसे ही एरिया का स्क्वायर किया था, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो इसका स्क्वायर तो ये आ गया था, स्क्वायर से रूट तोड़ दिया था अपन ने, पर x प्लस टेन का स्क्वायर भी तो भैया स्क्वायर आएगा, है ना, ये भी तो स्क्वायर आएगा, पर्पल कलर से लिख देते हैं, ठीक है। तो ये x प्लस टेन का स्क्वायर ये होगा, क्लियर है? हाँ सर। तो यहाँ x प्लस टेन और ये x प्लस टेन का स्क्वायर है, ठीक है सर, ये स्क्वायर है, और फिर ये x प्लस टेन का क्यूब हो जाएगा बेटा। क्या होगा? x प्लस टेन का ये क्यूब हो जाएगा। इसको हटा देते हैं सर, ठीक है, इसको इरेज करो। यहाँ x प्लस टेन का क्यूब हो जाएगा दोस्त, क्या हो जाएगा? x प्लस टेन का cube. Let me just remove this also, ये भी इसको भी हटाते हैं, ठीक है, और यहां पर क्यूब लिख देते हैं, ठीक है। तो ये क्यूब होगा, छोटी सी देख लो करेक्शन है तो अपन कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर भी x प्लस टेन का क्यूब होगा सर, तो इसको हटाओ, ठीक है, x प्लस टेन का क्यूब, ठीक है, डन। यहां क्या होगा? x प्लस टेन का क्यूब होगा, ठीक है, यहां भी लिखेंगे x प्लस टेन का क्यूब, ओके। यहां पीछे भी थोड़े से अपन को करेक्शंस करने पड़ेंगे। तो सर जी ये x प्लस टेन का क्यूब है, ठीक है, x प्लस टेन का क्यूब लिखा, ठीक है, डन, है ना। पर्पल कलर से ही लिखेंगे ताकि अपन को चीजें क्लियरली नजर आए, डिफरेंस क्लियर नजर आए, ठीक है। x प्लस टेन का क्यूब है, ठीक है, तो ये हो जाएगा x प्लस टेन का क्यूब यहाँ पीछे एज इट इज, ठीक है, थोड़ा सा करेक्शन है अपन कर लेते हैं। x प्लस टेन का क्यूब, ठीक है, ये तो एज इट इज ही रहेगा, x प्लस टेन का क्यूब रहेगा ये, ठीक है, तो यहाँ x प्लस टेन का क्यूब आ गया, ठीक है सर जी, x प्लस टेन का क्यूब, ठीक है। अभी इसको इरेज कर दो, इसको दोबारा करेंगे अपन, ठीक है, चलो। तो और ये x प्लस टेन का क्यूब है, तो यहां पर अपन थ्री लिखेंगे, पावर पावर थ्री लिखेंगे, और यहाँ बेसिकली टू नहीं, यहाँ थ्री आ जाएगा और यहाँ स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, स्क्वायर आ गया और यहाँ थ्री, बस इतना सा चेंज होगा, ठीक है, इतना चेंज होगा बेटा, थ्री और ये टू, तो ये आ जाएगा थ्री, यहाँ हटाओ थ्री, ठीक है, थ्री और यहां x ये टू हो जाएगा, ठीक है, ये भी हटाते हैं, थ्री और ये हो जाएगा अपना, <clears throat> इसको हटाओ, three into ten minus x, ठीक है sir, ten minus x into ten plus x का स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा अपना <clears throat> इतने पार्ट का सोल्यूशन। क्लियर है? क्लियर है दोस्त? ये तो अपन ने कर ही लिया सर, ये ये आ गया, ठीक है, और इतने पार्ट का सोल्यूशन ये आ गया था ten plus two x plus ten plus x का स्क्वायर, ठीक है, और यहां आएगा बच्चा अपना थ्री। आई थिंक अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये क्या आया बेटा, ये अपना आया एफ डैश एक्स, ये एफ डैश एक्स आ रहा है जिसको अपन d z by d x भी कह सकते हैं। अब यहां से कॉमन लेते हैं अपन, तो यहां से कॉमन क्या आएगा बेटा, एक्स प्लस टेन का क्यूब है, एक्स प्लस टेन का स्क्वायर है, तो यहां से एक्स प्लस टेन का स्क्वायर अपन कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, स्क्वायर अपन कॉमन ले सकते हैं, ब्रैकेट, यहां से स्क्वायर चला गया तो माइनस के साथ एक्स प्लस टेन बचा, एक एक्स प्लस टेन बचा, ठीक है, प्लस यहां बचा बेटा three bracket ten minus x, ठीक है, और ये तो भाई चला ही गया पूरा स्क्वायर, ठीक है सर। सॉल्व करते हैं तो x प्लस टेन का square, okay sir no problem, bracket minus x minus ten plus thirty minus three x, ठीक है, डन। तो सर जी ये हो गया x प्लस टेन का होल स्क्वायर, ठीक है, हो जाती छोटी छोटी गलतियां यार, minus x minus three x minus का फोर एक्स और प्लस का ट्वेंटी हो जाएगा। क्लियर है? हाँ सर। तो ये आया बेटा हमारा एफ डैश एक्स, जिसमें से फोर को कॉमन ले सकते हैं अपन, माइनस का फोर कॉमन लिया तो बचेगा बेटा प्लस का एक्स माइनस का फाइव, और ये अपन ने बाद में लिख दिया एक्स प्लस टेन का whole square. This is what, this is बेटा अपना एफ डैश एक्स कह सकते हो या आप कह सकते हो d z by d x, d z by d x बोल दो या एफ डैश एक्स बोल दो, है वही चीज, ठीक है। तो आई होप अब आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कहां मिस्टेक हुई थी, अब हमने सही भी कर ली वो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है सर हमारा, नेक्स्ट स्टेप क्या है, ध्यान से सुनिएगा, पहले ये लिख दूं मैं, माइनस फोर, ठीक है, यहां लिख देते हैं बेटा अपन माइनस फोर ब्रैकेट क्या आया बेटा, एक्स माइनस फाइव, ठीक है, एक्स माइनस फाइव, ठीक है, ब्रैकेट एक्स प्लस टेन का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आया हमारा, ठीक है, हाँ, एक्स प्लस टेन का whole square. Step number two है बेटा, हमें एफ डैश एक्स को इक्वल टू जीरो रखना है और क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने, ये हमारा स्टेप नंबर टू है।
रखते हैं तो एफ डैश एक्स ये आया, ठीक है। तो चलो इसको रखते हैं minus four bracket x minus five bracket x plus ten का होल स्क्वायर, ये लिखा है f dash x is equal to zero, ठीक है, डन सर। देखो माइनस फोर तो जीरो के पास जाके डिवाइड हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। यहां से जो वैल्यूज आएंगी वो आएंगी बेटा, पहले तो x minus five is equal to zero से इसको इक्वल टू जीरो ले लो तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी सर, फाइव, ठीक है, एक क्रिटिकल पॉइंट ये आ गया। इसको ले लेते हैं बेटा एक्स प्लस टेन का whole square, x plus ten का whole square is equal to zero, भाई जीरो पे भी स्क्वायर लगा सकते हैं, स्क्वायर से स्क्वायर गया, एक्स की वैल्यू आ गई बेटा माइनस का टेन, ठीक है। अब एक्स है क्या, ध्यान से सुनना, एक्स है क्या, व्हाट इज एक्स? एक्स अगर अच्छे से मैं पूछूं आपसे तो एक्स है क्या, तो सर जी एक्स जो है ना वो डिस्टेंस है, ए ई एफ बी डिस्टेंस है, और अगर डिस्टेंस माइनस टेन आने लगे तो फिर तो हो गया कल्याण, तो माइनस तो आ नहीं सकता भैया। तो अपन क्या कहेंगे, अपन कहेंगे distance can never be negative, distance can not be negative, distance negative नहीं हो सकता, इसको छोड़ देंगे। तो हमारे लिए क्रिटिकल पॉइंट सिर्फ एक आया, देयरफॉर क्रिटिकल पॉइंट क्या आया सर, सिर्फ एक क्रिटिकल पॉइंट क्या है, critical point x is equal to only one is there and that is five. Step number three भैया, दो स्टेप हो गए सर। अब स्टेप नंबर थ्री क्या है, तो स्टेप नंबर थ्री है बेटा, आपने एफ डैश एक्स निकाल लिया, ठीक है, आपने क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल लिया, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री है एफ डबल डैश एक्स निकालो। स्टेप नंबर थ्री क्या है sir, find f double dash x. भैया एफ डैश एक्स का भी डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, ठीक है। एफ डबल डैश एक्स निकालने का है बेटा, तो अपन ने f double dash x is equal to question mark, चलो निकालते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एफ डैश एक्स ये है, इसका एफ डबल डैश एक्स निकालना है, ठीक है। ये रहा एफ डैश एक्स, इसका एफ डबल डैश एक्स निकालते हैं, इसी के नीचे लिखेंगे बेटा differentiating with respect to x, आप लिखना differentiating both side with respect to x, ठीक है, डन सर। ध्यान से सुनना जी सर, यहां पर भी इसको इरेज कर रहा हूं मैं, ठीक है, I am erasing this, ठीक है सर, इसको इरेज कर देता हूं, ठीक है बेटा। यहां पर भी जैसे ही आपने इसके पीछे d बाई डी एक्स लगाया, d बाई डी एक्स किसके पीछे सर, एफ डैश एक्स के पीछे। आपने d बाई डी एक्स यहां लगाया, d बाई डी एक्स किसके पीछे sir, d z by d x के, d z by d x के। आपने बेटा d बाई डी एक्स इनके पीछे भी लगाना है, तो d बाई डी एक्स, ठीक है, bracket minus four bracket x minus five bracket x plus ten का होल स्क्वायर।
डन। यस सर, अब सुनते हैं ना जी सर। बच्चे d by d x f dash x, f dash x will become f double dash x, क्या बन जाएगा बेटा, एफ डबल डैश एक्स, ठीक है, ये बन जाएगा डी टू जेड, है ना, सेम चीज है, दोनों एक ही चीज है, d two z upon d x square, second order derivative है, ठीक है बेटा। माइनस का फोर बाहर आ जाएगा क्योंकि वो एक कांस्टेंट नंबर है, ठीक है, माइनस का फोर बाहर आ गया, डी बाई डी एक्स, ठीक है, किसका चलेगा बेटा डी बाई डी एक्स, इन दोनों का चलेगा, एक्स माइनस फाइव, ठीक है sir, bracket close, x plus ten का होल स्क्वायर। डन है क्या? हाँ सर। अब यहां फिर से प्रोडक्ट रूल लगेगा, क्यों? देखो जो प्रोडक्ट रूल यहां लगा था वही प्रोडक्ट रूल वहां लगेगा, मैं बताता हूं फिर से क्यों। देखो रीजन ये है कि d by D x बेटा एक, एक फंक्शन का हो रहा है और ये फंक्शन बेटा दो फंक्शन के मल्टीप्लाई से बना है, this into this. तो यहां पर d by D x निकालने के लिए माइनस फोर तो अभी बचा हुआ है, मैं बाकी की काम कर रहा हूं, तो उसको निकालने के लिए बेटा पहले x माइनस फाइव को ऐसे ही लिखना पड़ेगा, d by D x लगेगा किसका बेटा, पहले d by D x इसका हो जाएगा तो x प्लस टेन का स्क्वायर लिखा, ठीक है, x प्लस टेन का होल स्क्वायर लिखा, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है, ठीक है, ओके। अब ये हो गया, उसके बाद बेटा अपन प्लस लगाएंगे, अब x प्लस टेन स्क्वायर यहां आ जाएगा, ये यहां आ जाएगा, x प्लस टेन का स्क्वायर, ठीक है, d by D x, ठीक है, x माइनस फाइव। सुनना ध्यान से जी सर। बेटा d by D x ध्यान से सुनो, इसके साथ जब होगा तो आप इसको x मान लो पूरा, x की पावर टू, तो पहले पावर का d by D x करेंगे, तो x plus five will, x minus five will be as it is, ठीक है, ये हो जाएगा बेटा n x की power n minus one, n x की पावर n माइनस वन, तो ये आ गया, ठीक है सर। फिर x प्लस टेन का भी d by D x होगा, d by d x of x plus ten जो कि वन आएगा, ये भी होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है सर। अब इसका करते हैं प्लस x प्लस टेन का स्क्वायर एज इट इज रहेगा बेटा, ठीक है, x प्लस टेन का square as it is, done, पक्की बात है, done. d by d x अंदर कूदेगा बेटा, तो d by d x x का भी होगा और माइनस फाइव का भी होगा, हर स्टेप को आपको डिटेल में समझा रहा हूं मैं, ठीक है, डन सर। तो d by d x of x, ठीक है, d by d x of x minus d by d x of five, ठीक है, डन सर। तो d by d x, d by d x, जो d x by d x ये कट जाएगा, वन हो जाएगा। अब ध्यान से सुनना, ये भी सेम के केस सेम अंदर बेटा अंदर जाएगा, तो d by d x of x d x by d x हो जाएगा, ठीक है, plus d by d x of ten जो जीरो हो जाएगा, basically d by d x of ten ये जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट का d by d x zero होता है, ठीक है। सुनते जाना। अब अपना आंसर क्या आया इसका, <clears throat> इसका आंसर आया two bracket x minus five, ठीक है sir, bracket x plus ten, ठीक है सर, <clears throat> ये लिख दिया, हाँ सर, ये पूरा वन आ रहा है बेटा। कैसे आ रहा one? Dx by dx cut गया, वन आया, ठीक है sir, one plus d by d x of ten, ये जीरो, तो वन प्लस जीरो तो वन है, वन का मल्टीप्लाई इन सबसे करोगे तो यही रहेगा, सही बात है सर, तो इसको छोड़ दो, यही लिख दो, ठीक है सर। अब लगाया प्लस, ठीक है, यह बेटा x प्लस टेन का होल स्क्वायर, x प्लस टेन का whole square as it is, ठीक है बेटा। ये क्या आएगा d बाई डी एक्स, तो ये वन आ गया, माइनस ये जीरो आएगा क्योंकि d by d x of five है तो ये वन आया। अब वन का multiply x plus ten square में करोगे तो यही रहेगा, हाँ सर सही बात है। तो बेटा ये हमने कर लिया, और ये जो आया ना ये अपन को माइनस फोर के आगे लिखने का है, माइनस फोर के आगे लिखने का है प्रोसीड में, ठीक है। तो इसको लिखेंगे बेटा अपन माइनस फोर, ठीक है, इंटू ये पूरा ब्रैकेट में चलेगा, ठीक है, ये पूरा का पूरा बेटा ब्रैकेट में चलेगा, two bracket x minus five, two bracket x minus five, ठीक है, bracket close, x plus ten, ठीक है, bracket close, plus x plus ten का whole square, plus x plus ten का whole square, done, yes sir, bracket close. ये आया बेटा अपना एफ डबल डैश एक्स, ठीक है। और अच्छे से सिंप्लीफाई कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो, सामने से हट गया हूं ताकि आगे के स्टेप्स और करा दूं। बस बेटा अपन लास्ट स्टेप पे पहुंच ही गए। अब अपन एफ डबल डैश एक्स, ध्यान से सुनना, मैं सब इरेज, मुझे सब इरेज करना पड़ेगा, ठीक है। एफ डबल डैश एक्स से मेरा काम है बस। तो सर जी इसको इरेज कर दो, बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं बेटा, मजा आता है इन क्वेश्चंस को करने में। इसको इरेज कर दो, ठीक है sir. F double dash x चाहिए था, ठीक है। ये आ गया बेटा अपना एफ डबल डैश एक्स, वहां पे लिखा हुआ है, मतलब पॉइंट नंबर थ्री मैंने वहां फॉरवर्ड कर दिया, लिख देता हूं मैं, ये पॉइंट नंबर अपना थ्री हो गया सर, ठीक है, डन सर। अब पॉइंट नंबर फोर पता क्या होता है? पॉइंट नंबर फोर होता है कि आपका जो critical point x is equal to five आया था ना, हाँ सर, इसको एफ डैश एक्स में पुट करो। कहां करो बेटा इसको? एफ डैश एक्स में। जो क्रिटिकल पॉइंट आया था, critical point x is equal to five आया था, लास्ट स्टेप है बेटा, <clears throat> काय में रखो? In f double dash x, ठीक है। चलो तो एफ डबल डैश एक्स की जगह फाइव रखना है, ठीक है सर। यहां फाइव रखा तो हर जगह फाइव, तो ये माइनस का फोर बाहर वेट कर रहा है, ठीक है सर। ये हो जाएगा टू, ठीक है, फाइव, फाइव माइनस फाइव जीरो, तो सर ये जीरो हो गया, into five plus ten fifteen, ठीक है सर, फिफ्टीन हो गया, plus five plus ten fifteen, तो ये फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन का स्क्वायर बेटा, फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होगा? टू टू फाइव, तो यहाँ टू टू फाइव लिखा, ठीक है, डन है, हाँ सर डन है। ये पूरा बेटा जीरो हो गया, तो minus four into two two five कितना होगा बेटा सर जी? नाइन हंड्रेड। कितना होगा? माइनस का नाइन हंड्रेड, और ये नेगेटिव आया, क्या आया दोस्त? नेगेटिव, ये नेगेटिव आया। और अगर नेगेटिव आए तो जिस पॉइंट पे f double dash x negative आया वो मैक्सिमा का पॉइंट हो जाता है। क्या हो जाता? Point of maxima. Therefore x is equal to five क्या है sir? X is equal to five is point of maxima.
पॉइंट ऑफ मैक्सिमा या सिंपली मैक्सिमा भी आप बोल सकते हो। डन है, लो भैया हो गया। आंसर नहीं आया, हमें निकालना था फाइंड द एरिया। देखो find the area, find the area, और एरिया कहां है सर? एरिया हमारा कहां चला गया? एरिया ये है सर हमारा, दिस इज एरिया, है ना, ये एरिया है। तो फाइनली हम एरिया लिखेंगे, एरिया है under root ten square minus x square x plus ten, ये है area. Ten square minus x square, तो यहां लिखते हैं अपन area is equal to under root ten square minus x square, ten square minus x square into bracket के बाहर, मतलब रूट के बाहर है बेटा x plus ten, x plus ten. चलो सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है, डन। तो x is equal to हमें फाइव रखना है, जो हमारा पॉइंट ऑफ मैक्सिमा आया, तो ये हमारा मैक्सिमम एरिया आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्त? मैक्सिमम एरिया आ जाएगा, ठीक है। तो यहां फाइव रखते हैं, अंडर रूट टेन स्क्वायर हमारा हंड्रेड है, माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है, इंटू फाइव प्लस टेन यानी फिफ्टीन। तो बेटा ये आया अंडर रूट सेवेंटी फाइव, ठीक है, इंटू फिफ्टीन, डन सर, कोई दिक्कत नहीं है। सेवेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं बेटा five into five into three into fifteen बाहर है, ठीक है। तो बेटा फाइव जो है पेयर बना के बाहर आ जाएगा, बाहर फिफ्टीन भी है, अंडर रूट में बेटा थ्री फंस गया। आंसर आया fifteen five seventy five, seventy five root three. और बेटा सब चीजें सेंटीमीटर में है तो centimetre square, this is our answer. एक बार मैं चेक कर लूं आंसर सही है कि नहीं, ठीक है। Seventy five root three centimetre square, कहां है answer? Seventy five root three centimetre square is our answer. And congratulations, हमने फाइनली इस क्वेश्चन को बिल्कुल अच्छे से सारी की सारी चीज से क्लियर कर लिया। मैं बता देता हूं, ट्रेपेजियम बनाओ, टेन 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 दिया है, ये ट्रेपेजियम आइसोसेलेस है, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम में हमने ये सीधी लाइन खींची, हाँ सर, तो ये बेटा टेन आ जाएगा, ये भी टेन, तो ये भी टेन, ये टेन, ये टेन, तो इसको एक्स ले लो, इसको एक्स ले लो। अब हमने एरिया ऑफ ट्रेपेजियम आपको सॉल्व करके दिखाया था, half into sum of parallel sides into height, है ना। सम ऑफ पैरेलल साइड्स होगा बेटा ten plus two x plus ten, ये टू एक्स प्लस टेन हो जाएगा। तो two x plus ten plus ten यानी टू एक्स प्लस ट्वेंटी, ये हो गया सम ऑफ पैरेलल साइड्स, और हाइट हो गई एच। अब हमें इस पूरे एरिया को सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करना था, यानी ये पूरे के पूरे को x में कन्वर्ट करना था। फिर हमने पाइथागोरस थ्योरम की मदद ली, हाइट को h को x के टर्म्स में चेंज कर दिया, हाइट को इसके टर्म्स में चेंज कर दिया, और ये हमने पूरा एरिया x में कन्वर्ट कर दिया। समझ गए? Yes sir. फिर एरिया रूट में था तो मैंने स्क्वायर करा, क्योंकि यार अगर इसका डेरिवेटिव निकालेंगे तो वो लंबा चौड़ा हो जाएगा, दिक्कत में फंस जाएंगे, तो हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दिया। फिर अगर ए हमारा मैक्सिमम है तो टेंशन नहीं लो, ए स्क्वायर भी हमारा मैक्सिमम होगा, और ए स्क्वायर को फिर हमने z के इक्वल लेट कर लिया। ये आ गई पूरी की पूरी z वाली इक्वेशन।
इसको फिर हमने स्टेप चार स्टेप्स फॉलो करे। पहला स्टेप है आप इसको z को या fx को डिफरेंशिएट करो, f डैश एक्स निकालो, f डैश एक्स ये आ गया। फिर सेकंड स्टेप होता है f डैश एक्स को इक्वल टू जीरो रख के क्रिटिकल पॉइंट निकालो। क्रिटिकल पॉइंट दो आ रहे थे, माइनस टेन हम नहीं ले सकते क्योंकि x डिस्टेंस है, डिस्टेंस कभी नेगेटिव नहीं होता, तो एक ही क्रिटिकल पॉइंट आया x is equal to five. Next step number three क्या है, f डैश एक्स जो आया था आपका, इसको दोबारा से डिफरेंशिएट करो, f डबल डैश एक्स निकालो, तो f डबल डैश एक्स बेटा अपन ने यहां निकाल दिया था, ये आया था f double dash x. Last step, step number four, जो क्रिटिकल पॉइंट आया फाइव, वो f डबल डैश एक्स में डालो और सॉल्व करो, और सॉल्व करके देखा नेगेटिव आया, नेगेटिव आया तो मैक्सिमा वाला पॉइंट है, x is equal to five maxima वाला पॉइंट है, उसको हमने एरिया में रख के सॉल्व कर लिया, हमारा आंसर आ गया and we are done with this. और सेशन को करते हैं भैया क्लोज, क्योंकि भैया हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, 27 भी है, 28, 29 भी, चार क्वेश्चंस अभी और हैं। तो सेशन को लाइक किए बिना मत जाना बेटा, सेशन को लाइक कर दो, Magnet Brains के साथ ऐसे ही बने रहो, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost high quality education for K twelve, यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की बढ़िया वाली आपको पढ़ाई हमारे इसी चैनल पर कराई जाती है। As always for all the classes, English medium, CBSE board, K twelve. Hindi medium वाले स्टूडेंट्स जो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व तक की किसी भी क्लास में पढ़ाई करते हैं और बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जा सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। वहां पर हमारे पूरे हिंदी मीडियम के टीचर्स, पूरी team Delhi board, Bihar, UP, MP, Rajasthan के पांच स्टेट बोर्ड्स के बच्चों को केटर कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छी वाली एजुकेशन प्रोवाइड करा रहे हैं। और बेटा इसी के साथ सेशन को फिनिश करते हैं। और बेटा अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है तो नोट्स आपको हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. Application Google Play Store से इंस्टॉल की जा सकती है। Class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects के हमारे पास बढ़िया वाले नोट्स हैं। Take care, happy learning, bye.